Hello my dear students, welcome to VIDYA ENGLISH CLASSES. So मैं आपके लिए एक बार और एक वीडियो लेकर आया हूँ ताकि आप घर में बैठे ही फ्लुएंटली इंग्लिश बोल सके। और मेरा एक ही मिशन है कि आप घर में बैठकर आपका जो फ्री टाइम है उसे मैं यूटिलाइज़ करूँ और आप भी यूटिलाइज़ करो और सिर्फ पाँच मिनट में मैं आपको इंग्लिश बोलना सिखा दूँ। सो, हम स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता दूँ कि इस चैनल के ज़रिए से आप ना सिर्फ Spoken English की क्लास ले सकते हो मेरे से, हमारे इस चैनल से, बल्कि आप यहाँ पर यूजीसी नेट इंग्लिश की तैयारी कर सकते हो और मास्टर केडर इंग्लिश की तैयारी कर सकते हो और ग्रामर की क्लासेस आप ले सकते हो। हमारे पास जो पीडीएफ नोट्स हैं और बिल्कुल तैयार है, अगर आप हमसे परचेज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सो, हमारा आज के इस लेसन नंबर 11 का जो वेरी फर्स्ट सेंटेंस है, पहला सेंटेंस है, वो क्या है? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। जैसे हम, हम एक तरह की ऑफर दे रहे हैं उसे, पूछ रहे हैं उससे कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ या मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। What can I do for you, what can I do for you. मुझे सर्दी लग गई है, जुकाम हो गया मुझे। I have got cold. मुझे मालूम है आप हंस रहे होंगे, शॉक्ड होंगे, मुझे जुकाम हो गया क्योंकि लॉकडाउन में कोरोना वायरस की वजह से किसी को जुकाम अगर हो गया तो समझो कि लेने के देने पड़ जाएंगे। सो, मुझे सर्दी लगी, वैसे हाँ पता तो चले जाए, पता तो होना चाहिए कि इंग्लिश में कैसे बोलते हैं। I have got cold, I have got cold. उसके बाद है किसे पता, किसे पता कि ये कब होगा, किसे पता कि लॉकडाउन प्रॉपरली कब खुलेगा, किसे पता कोविड नाइन्टीन कब खत्म होगा, who knows, किसे पता, who knows, किसे परवाह है, मेरी कौन परवाह करता है, किसे परवाह है, who cares, ये कैसे हुआ, how did it happen, how did it happen या how come. How come हम इनफॉर्मल इंग्लिश में यूज करते हैं। इनफॉर्मल फ्रेंड्स के साथ, फ्रेंड्स से हम पूछ रहे हैं या फैमिली मेंबर से पूछ रहे हैं, तब तो हम इनफॉर्मली अगर पूछना है तो, तो हम बोलेंगे how come. अगर हम, अगर हमने for, in for, sorry, formally पूछना है तो हम बोलेंगे how did it happen. Informal बोलना है, फ्रेंड्स के साथ फ्रेंड्स से कुछ पूछना है, फैमिली मेंबर से कुछ पूछना है, रिलेटिव से कुछ पूछना है, तो हम पूछ सकते हैं how come. But अगर हम फॉर्मली बोल रहे हैं, फॉर्मली पूछ रहे हैं, तो हम बोलेंगे how did it happen. उसका रंग सांवला है, पंजाबी च बोल, आ, बोलते हैं हम ਉਹਦਾ ਰੰਗ ਕਣਕ ਵੰਨਾ है, कणक वन्ना मीन्स विटिश, कणक जैसा कलर है उसका। सो उसका रंग सांवला, he is whitish और his complexion is whitish. यहाँ पर अगर किसी का कलर हम बोलेंगे फेयर है, फेयर, तो हमें कंप्लेक्शन की जगह पर क्या बोलना है, just fair, his complexion is fair और he is fair. उसके बाद है जरा रुको, प्लीज़ वेट और just wait for a moment, please wait for a moment और just wait for a moment. उसके बाद है उधार मत खरीदो, don't buy on credit, don't buy on credit, चाहे उधार मत दो। अगर हमने बोला उधार मत दो, don't give on credit, don't give on credit. उसके बाद है कहीं नज़र ना लग जाए, कहीं नज़र ना लग जाए। ये तो गर्ल्स बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। गर्ल्स छोड़ो, अगर हम अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं जहाँ हमें इंग्लिश पढ़ने का शौक़ है तो मूवीज़ में भी ये सेंटेंस, ये वर्ड अक्सर यूज़ हो जाता है, टच वुड, न, कहीं नज़र ना लगे, टच वुड। उसके बाद है, हाँ जी, ये थे हम आज के हमारे सेंटेंसेस और उम्मीद है आपको ये सेंटेंसेस बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। बस आपने रोज़ाना पाँच मिनट निकालने हैं मेरी इस वीडियो को सुनने के लिए, या ये बोल सकते हो कि आपने रोज़ाना सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट निकालने हैं बहुत अच्छे से फ्लुएंटली इंग्लिश बोलने के लिए। और thank you so much for watching, subscribing, liking and sharing VIDYA ENGLISH CLASSES.